Welcome to HM classes. HM classes के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज हम देखने जा रहे हैं REET 2021 के बारे में, जो कि 26 सितंबर कल ही ये एग्ज़ाम हुए हैं शिफ्ट फर्स्ट और शिफ्ट सेकंड में। उसकी Official Answer Key and Result News Update है। उसी के साथ ही Expected cut off marks क्या जा सकते हैं लेवल फर्स्ट एंड लेवल सेकंड के लिए, वो हम जानेंगे। आज हम ओवरऑल लेवल फर्स्ट और लेवल सेकंड की Cut off बता रहे हैं, लेकिन बहुत जल्द ही सभी स्टूडेंट से रिव्यू लेने के बाद आपको सेपरेट भी वीडियो मिलेंगे जिसमें साइंस मैथ्स का Cut off होगा, इंग्लिश का, हिंदी का, आ, सिंधी का, उर्दू का, इनके क्या जैसे पोस्ट होती है जो कि रिक्रूटमेंट आने वाली है उसकी Cut off क्या जा सकती है इस REET के बेस पे। चलिए हम आगे बढ़ें। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ शेयर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए फॉर ऑल नोटिफिकेशंस। चलिए हम देख लेते हैं। जैसे कि मैं आपको बता दूं, आ, कई चैनल्स ने आपको Answer key बता दी है, लेकिन सभी चैनल्स के द्वारा जो कीज़ बताई जा रही है वो परफेक्ट जाती है कि नहीं, उसका तो हमें Official Answer Key के बाद ही पता पड़ता है, क्योंकि कई चैनल्स जितने भी यूट्यूब यूट्यूब पे क्लासेस ले रहे हैं सभी की की में कुछ ना कुछ या तो उनमें प्रॉब्लम है या तो आपस में आ, कोई कह रहा है कि ए सही हो सकता है, कोई कह रहा है बी सही हो सकता है। अगर आप दोनों तीनों क्लासेस यानी जितनी भी फेमस क्लासेस चल रही हैं यूट्यूब पे उनकी Answer key आप मैच करेंगे तो आपको उनमें मतभेद मिल जाएगा। लेकिन हमें Official Answer Key ही चाहिए जिससे कि हम प्रॉपर मैच कर पाएँ, क्योंकि वही अंतिम होती है। तो आपको Official Answer Key देखने को मिलेगी विद इन सेवन टू फोर्टीन डेज़ के अंदर। उसकी वेब ऑफिशियल वेबसाइट पर ही Answer key रिलीज़ कर दी जाएगी, जिससे आप अपनी ओएमआर शीट से चेक कर सकते हैं। और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, हम आपको सबसे पहले अपडेट करवा देंगे। उसी के साथ ही आपको REET की Result देखने को मिल सकती है विद इन थर्टी डेज से फोर्टी फाइव डेज़ के अंदर अंदर, जो कि RBSE के द्वारा जितना जल्दी हो सके वो उतना ही जल्दी Result घोषित कर देते हैं। अभी तक का RBSE का यही रिकॉर्ड रहा है। उसके बाद आपको लेवल फर्स्ट की बात करते हैं, Expected cut off की, जो कि क्लास फर्स्ट से लेके फाइव के बीच वाले स्टूडेंट के लिए है। उस अभी तक हमने जितने भी स्टूडेंट से बात की है, उनसे रिव्यू लिए हैं, तो यही पता पड़ रहा है जो पेपर है वो काफ़ी इजी आया है और इस बार जो Cut off जाने की उम्मीद है वो काफ़ी हाई है।
तो जनरल की आपको Cut off देखने को मिल सकती है लेवल फर्स्ट में 130 मार्क्स से लेके 135 मार्क्स के बीच में। उसके बाद ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की बात करें तो 120 से लेके 130 के बीच Expected cut off रह सकती है। एससी कैटेगरी कैंडिडेट की 115 से लेके 120 के बीच में रह सकती है। और उसी के साथ ही एसटी की बात करें तो 95 से लेके 115 तक की इनकी Cut off देखी जा सकती है लेवल फर्स्ट, जो कि एक क्लास से लेके फाइव क्लास के बच्चों के पढ़ाने के लिए है। उसके बाद हम लेवल सेकंड की बात करें, REET level 2 expected cut off जो क्लास 6 से 8 के टीचर्स बनने जा रहे हैं उनकी बात करें तो जनरल कैटेगरी की 120 से 125 के बीच में देखने को मिल रही है। ये Cut off जो है वो हमने ऑफिशियल जो Answer key आने के बाद के हिसाब से देखकर की है, क्योंकि जितने भी चैनल्स आपको की देते हैं उस की में और जो फाइनल ऑफिशियल की आती है उसमें काफ़ी चेंजेस देखने को मिलते हैं। आराम से फाइव टू टेन के बीच में आपको उसके आंसर्स नीचे ऊपर देखने को मिल सकते हैं। उसके बाद हम बात करें ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की तो 110 से लेके 120 के बीच में जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है वो REET में फर्स्ट टाइम ही इन्वॉल्व हुई है, क्योंकि इससे पहले ईडब्ल्यूएस नहीं थी REET के लिए। उसके बाद एससी कैटेगरी की बात करें, और ये जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है या कोई भी कैटेगरी है वो राजस्थान के कैंडिडेट के लिए ही रिजर्व कैटेगरीज होती है, जो आउटसाइड से कैंडिडेट हैं उनके लिए रिजर्व कैटेगरीज नहीं होती है। एससी कैटेगरी के लिए आपको 100 से लेके 110 के बीच में देखने को मिल सकती है Cut off. और एसटी की बात करें तो 19 मार्क्स से लेके 100 मार्क्स के बीच में आपको देखने को मिल सकते हैं। ये जितनी भी Cut off है वो 150 मार्क्स में से कैलकुलेट की गई है और ये परसेंटेज नहीं है, ये मार्क्स हैं। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आने वाले समय में विद इन फोर या फाइव डेज़ में हम स्टूडेंट्स से बातें कर रहे हैं और उनसे रिव्यू ले रहे हैं, तो हम आपको Level 2 में सेपरेट साइंस मैथ्स की Cut off क्या जा सकती है, इंग्लिश की क्या जा सकती है, हिंदी की, सिंधी की, उर्दू की, संस्कृत की, ये सभी जो थर्ड ग्रेड वैकेंसीज हैं उसमें ये सीटें सबकी अलग अलग होती है। इंग्लिश की अलग होती है, हिंदी की होती है, सिंधी की होती है, उर्दू की, संस्कृत की। तो ये सभी की हम आपको Cut off बताने जा रहे हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट बॉक्स कमेंट बॉक्स में आप अपने मार्क्स कमेंट कर सकते हैं, आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं वो भी Official Answer key के बाद ही आप कमेंट कीजिए, क्योंकि जो अभी Answer key दी जा रही है वो ऑथेंटिक नहीं हो सकती जब तक कि ऑफिशियल की नहीं आती। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Keep watching our channel. Thank you for watching our channel.